तो आज हम बात करने वाले हैं स्ट्रिंग के बारे में और यह बहुत ही इंपोर्टेंट और बेसिक टॉपिक है जो आपको हमेशा यूज होना ही होना है आप किसी भी प्रोजेक्ट में काम करो ठीक है वह किसी भी लाइग्वेज में भी हो वहाँ पर इस्ट्रिंग तो तो चलिए आते हैं अपने में टॉपिक पर और यहां देख पाओगे उसके पहले मैं बताना चाहूंगा कि यह जो टॉपिक है और इसमें जो भी हम अपरेशन परफॉर्म कर रहे हैं तो मैं कब किस तरह से लाइफ टास्क में यूज किया हूं तो मैं बताता हूं कि एक प् पासवर्ड लिए टिए फिर उसका ऑईडी आपको यह पता है कि यह जितने भी चीज आप है जैसे कि डेरंगं के गिशाफ से हैं यूजर में पासवर्ड कभी चेंज हो सकता है तो वह भी शब्ल मेुल बताना हुगे उसके बाद रहेंग निच करना होगा है उसके पाद आ तो इक सिंगल यूरिल में सब डैनमिकली पास करने का सीन था यह मैं बताता हूं तो हमने क्या किया था उसे यह पहले समझ आप जैसे कि हमारा कोई एक स्ट्रिंग हो गया ठीक है तो उसे हमने डिफेंट इफेंट पार्ट में डिवाइड कर गया था दिफाइड किया उके इंदैसे सब जात में डिवाइड करके डिफाइड कीया इडेक पीस तरह से किस तरह से तो यह सारे चिजे जितने प्या परामिटर से सब क्या थa एक साथ जूडे हुए थे पहले से ही मतलब बिना प्लस साइं के नोई स्पेस के साथ सारे कुछ चुड़े हुए थे बस उनका एक पार्टिकुलर कारेक्टर सिंबल था उससे सारे जुड़े हुए थे इस तरह से मान सकते हुआ लाइक हमारा URL होगे बेस URL यूजर नेम होगे पासवर्ड होगे ID इस तर अब किस तरह से डामिक पास करेंगे वह में दिखना था चली आते हैं अपने में टॉपिक पर और हैंडल करते हैं कि क्या क्या उप्रेशन्स परफॉर्म किये थे लाइक अगर आपको अब क्या क्या चीज़े परफॉर्म करनी पर सकती है मालो की हमने एक यहां पर क्यार और हो सकता है तो डिफ्रेंडिधुः बैलोज हो सकता है अब का मेंको इनुघर में पासवर्ड और क्या करने है अब कर납 करके एक सिंगल इस्टिंग बनाना है वो सबको combine करके एक single string बनाना है, तो आप क्या करोगे उस समय? तो आप एक string define किया आपने new string और जो आपका care array value था उसको अपने यहाँ पर pass कर दिया, तो आपके care array का value किया था? आपके care string को आपने यहाँ पास कर दिया, इसका type करे रहे हो गया और इसमें कुछ values हो गया, इन values को हमें क्या करना था? कमबाइन करना था, तो कमबाइन कैसे करेंगे? तो बस आप इस तरह से pass कर दो, एक string बना दो, new string और आपने care string लिख देना है, और जो भी values होगा आपका, वो क्या होगा? एक string के format में आ जाएगा, अब यह तो हो गया कि भाई, array से निकाले, अगर आपको stream पास करना हो अपने keyboard से, तो उसकेस में क्या करोगा? तो उसकेस में आप scanner, scanner equal to new scanner, system.in आपने कर दिया, ठीक है, और आपने दे दिया, यहाँ पर, system.out.println, interior string, अब यह string कैसे इंटर होगा तो str scanner equal to scanner.next, ठीक है, यह आपका, अब यह scanner.next आपने कर दिया, अब आप क्या लेना है, जो भी आप parameter, जो भी values लोगे, वो आप keyboard से लोगे, और already मैंने stream input output में बता चुका हूं है, कि किस तरह से आपका values दास्ता है, आपके keyboard से, monitor पकी से, पिछले वीडियो में, तो अग मेरा पहले values था, उसको मैंने, अब देखो, यहाँ पर, मैंने string define किया, str, यहाँ भी str, यहाँ भी str, मतलब, एक ही str को मैं multiple time different different form में लेकर आ रहा हूं, तो अगर मैं इसको run करता हूं, तो आप देखो, the value of the string, str is string, अब str का value क्या है, str ing, यह character से उठाया, उसे combine के str, यहाँ और string format में ला दिया, अब यहाँ पर कह रहा है, इंटर्व्योर string, तो आप कुछ भी enter कर सकते हो, तो मैं यहाँ पर कहता हूं, ctnp, computer tips and programming, यह मेरा string हो गया, अगर मैं enter करूं, तो आप यहाँ पर देखो, कि यहाँ पर multiple time different different आ गए, str का value, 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 str का str का value इस तरह से कैसे आ रहा है, वो समझते हैं, तो पहले आपने जो value लाय था हो किया था, character array से उठाय था, अब उस value को आप चेंज करते हो, कहां से, कीबोर्ट से type करके change कर दिया, आपने यहाँ पर value change हो गया, अब जो value है, उस value को मैं another string में convert करता हूं, तो मैंने क्या किय यहाँ तक तो आपका clear है, अब जो value था, मैंने एक different parameter पास कर दिया, double quote में string का value, तो अब क्या हो गया, यह java string हो गया, अब सेम java string को मैंने एक और concatenate यहाँ पर जोड़ दिया, concatenate, यहाँ पर एक string जोड़ दिया, तो वो कैसे हुआ, तो concatenate कैसे हो था, जैसे मैंने बता यहाँ पर str, हमारा old value, हमने एक space दे दिया, ताकि देखने में अच्छा लगे, और यहाँ पर concatenate दे दिया, तो यह क्या हुआ, string हमारा old value और new value क्या होगा, दोनों जोड़ करके, java string concatenate हो गया, अब तो यहाँ तक ठीक है, string, string, लेकिन आपको अगर string और integer का value जोड़ना ह सकता है, क्या करना होगा, सबको एक काटेगरी मिलाना होगा, तो मैंने अपने integer को क्या कर दिया, string के काटेगरी मिला दिया, वह कैसे आया, तो string is, मैंने एक नाए string बनाया, string dot value of, अब इसको मैं क्या करता हूँ, जो मेरा नम का value है, अब यहाँ पर क्या behave करेगा, as a string बन जा अब इसको इस्ट्रिंग में का दिया, और हमारा जो निव वैलू गेट हुआ, जावा, string, और हमारा 5 यह तरह से आपने देखा कि हमने ओल्मोस 5 परफॉर्म कर लिए, इस ट्रिंग के साथ, अगर आपके दिमांग में भी कुछ नया हो, तो आप कॉमेंट कर कर बता सकते हैं कि कॉमेंट को हैलाइट कर दिया जाएगा, या फिर उसे वीडियो के तौर पर यहां फिर से दिखा दिया जाएगा, तो यहां तक आई थिंग काफी है, बेसिक तिंग्स जो आप जब प्रोजेक्ट पर जाओगे तो हैंडल कर सकते हो, इतना कोई बड़ी बात है, और जैस